हेलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग आप सब बहुत अच्छे होंगे और मज़े में होंगे तो अब हम पढ़ेंगे एक्सराइज 5.8 आपको पता है मैम ने एक्सराइज 5.1 से 5.7 तक कंप्लीट करवा दी जाये आप भी जाकर पटाफट चेक आउट कीजिए देखिए मैं आपको basic geometry पढ़ा रही हूं जैसे shapes क्या होते है lines क्या होती है quadrilaterals क्या होते है polygons क्या होते है triangles क्या होता है ऐसे बहुत interesting interesting चीज़े मैंने perpendicular lines क्या होती है straight line straight angles बहुत सारा acute angles obtuse angles जो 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 भी है सब कुछ complete करवा है तो आप भी जाके फटाफट से चेक आउट कीजिए तेखिए geometry कितनी interesting है actually geometry सच में बहुत interesting है आप अपने daily life में practically example से relate कर सकते है geometry को आपको पता है तो आप ही जाके relate कीजिए आपके घर में खुद इने examples है जैसे चपाती हमारी कैसी होती है circle okay ऐसे बहुत सारी चीज़े होती है हमारा matchbox कैसा होता है आप स्क्वारवेट दिखा है स्क्वारवेट का नहीं देखा तो जाके देखे इस और भी बहुत सारी चीज़े हैं जो जैसे हमारा TV जो होता है वह कौनसे शेप का होता है क्या वह रेक्टैंगुलर होता है या circle होता है तो यह आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में ऐसे बहुत सारी चीज़े हमारी सराउंडिंग्स में हमारी डेली लाइफ में जो कि आपको जोमेटरी पे सोचने पे मजबूर कर देगी कि हां इस शेप बिलॉंग दिस शेप बिलॉंग दिस ठीक है तो ऐसे बहुत कुछ इंट इंट्रेस्टिंग पैक होगी वैसे मैंने लास्ट एक्ससाइज में पढ़ाया है तो अब मैं आपको वालिगंस बताऊंगी कि वालिगंस और कौन-कौन से होते हैं क्योंकि अभी तुमने क्वाड़ी लेटल्स में सरफ 4 साइट सी होती है तो पॉलिगंस में और भी साइट सोती है क्या चलिए तो चलिए फटा-फट से स्टार्ट करते हैं अब देखिए यह हमारी स्टार्ट होगी पॉलिगं की क्लास ठीक है तो यहां पर देखिए पॉलिगंस वे नौ ट्राय टो एक्स्टेंड आइडिया ओफ पॉलिगंस तू फिगर वित मोर नंबर ऑफ साइट अभी तक हमें पत वहारा बनता है उसे हम केते हैं पॉलिगंस पर अभी तक हमने एक ट्रेंगल और एक यह कौडर लिटल से अब हमें देखना है कि पॉलिगंस और कैसे कैसे होते तो देखें यहां पर कितने पॉलिगंस यह तो देखिए अब इसमें नंबर आप साइट थीए और तो यह क्या प्रमें आपकी नंबर और साइट सिक्स होंगी फिर होता है एक अक्टागोन the time ऑपके नंबर और साइट के एत होती है तो यह सारे की सारे आपके पोलीगन के एक्जेंपल से है इस आर आओ पोलीगनस मुवं अनेक्स्ट यह देखो डिली लाइफ में कहा कहा पे आपको अ सब्सक्क्राइब करते हैं, प्रेंगेड नेसे एक राइपक व्यूर्टर्ण शीनियरिंग को यह प्रच अप्रोग पर सब्सक्राइब और इन भूर उफ्र डाहे ड्रॉट यह आपका क्या है यह आपका था था अपडिब क्या यह नियुक्त अप्रेंगल मैं तर्चे अप तो आपने भी देखा होगा रेल्वे ट्रैक के बिज़ें जब तरह से जाती है और कभी कोई ब्रिज आता है तो बिज़ें जाती है तो साइच साइड तरह से बाइगा और यहां वहाज आएंगी जोर से और ऐसे ट्रैंगल ट्रैंगल शेय बंते होई दिखाई देगा तो ने देखे होंगे भीज को भीज उसमें बैठती है ये जो होता है ये hexagon shape का होता है तो ये भी एक usefulness होता है hexagon shape का होता है building its house मतलब जो भी होती है उसका जो house होता है वो कैसा होता है hexagon shape का ये भी quite interesting है अब हम आते है exercise तो हमारी 5.8 exercise में हम क्या करेंगे हम different different type के जो polygons है वो देखेंगे और polygons देखके हम उसको solve करेंगे तो very first question है यहाँ पर मेरा examine whether the polygons are whether the followings are polygons if any one of among them is not say why क्या ये सारे के सारे polygons है अगर है तो कौनसा है और इन में से एक polygon नहीं है तो कौनसा नहीं है यह अपको बताना है तो देखो यह पहला शेप क्या यह polygon है क्या नहीं है क्योंकि इसका एक end open ना दूसरा end 2010 और मैंने पताया था कि polygon हमीशा कैसा होता है close, तो यह polygon नहीं है, क्यों? क्योंकि पहली बात तो यह open है, तो यह polygon नहीं है, अब क्या यह polygon है, तो इसमें कितनी साइड है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो यह कौन सा polygon हुआ हमारा, यह हो गया, hexagon, ठीक है, यह hexagon हो गया, और साथ में क्या हो गया, एक polygon भी हम इसको कॉल कर सकता है, यह क्याहिए, कि यह cross, तो है, यह polygon no, क्यों नहीं है, क्योंकि यह line-segments से नहीं है, यह curve से बना हुआ है, और polygon कि क्या condition होती है, कि हमेशा line-segments से बना हुआ होता है, ठीक है, now, क्या यह polygon ha cóli button, no, यहां पे curve है, उसमें सारी कि सारी क्या होनी चाहिए यह लाइन सेग्मेंट्स होनी चाहिए तो यह एक पॉलिगन नहीं है चीक है moving on next name each polygon अब हमको इन पॉलिगन के नाम बताना है तो यह है हमारा एक अब यह क्या से कितनी साइड है one two three four तो यह हमारा कौन सा पॉलिगन होगा बताएए तो यह होगा आपका क्योंकि इसकी four side है मतलब quad that means quadrilateral चीक है तो यह कौन सा पॉलिगन होगा quadrilateral अब यह कौन सा होगा बताओ यह होगा आपका triangle क्योंकि कितनी साइड है इसकी three तो यह ट्रेंगल हो गया अभी इसमें कितनी साइड है one two three four five तो यह क्या होगा आपका एक पेंटा गॉन इसमें कित साइड है one two three four five six seven eight तो यह क्या हो जाएगा आपका अक्टा गॉन ठीक है और अगर यहां पे six side होती तो यह कौन सा पॉलिगन होता यह हो जाता आपका है जा गॉन चीक है और यह तो आपको समझ में आपके ट्रींगल पेंटागों अक्टागों और हैक्जागों तो इस आर दा पॉलिगन तो मुविंग ओन क्वेशन नम्बर थर्ड अब यहां पे आपको रॉप स्केच और रेगुलर हैक्जागों बनाना है कनेक्टिंग अनी थ्री ओप इस वर्तिस द्रौ और ट्राइंगल आइ यह हो गया आपका हैग्जागों यह अब इस ट्री वर्तिस मतलग एक दो और तीज इन वर्तिस को मैं कनेक्ट करके एक ट्राइंगल बनाओं इस गया त्राइंगल त्राइंगल मुझ गया त्राइंगल क्या बन गया बना और यह कंप्लीट किया है आपका एक हैग्सागन तो यह मैंने बना दिया ट्राइंगल यही तीनों क्या होगे इस थ्री आर वर्तिस टीक है वर्तिस गई वर्तिस अब था एक्सागन गट्राइंगल यही तो ऐसे हमको moving on our next question 4th draw rough sketch of regular octagon use squared paper if you wish draw a rectangle by joining exactly for the vertices of octagon तो पहले तो हमें octagon बनाना पड़ेगा, one, फिर octagon कैसा होता है, two, फिर यह हो गया, three, चिक है, यह हो गया, फिर यह हो गया, फिर यह, फिर यह, फिर यह, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight side होगे, अब हमको four vertices मिला के, एक, क्या बनाना है, square shape बनाना है, तो एक, दो हम, क्या बनाना है, हम यह, हमनो बना जिये, दो वर्तिशे, और यह, दो नो यह, दो वर्तिशे, एक, दो, एक, दो, इन को मिला के, हमने क्या बना लिया, एक, रेक्टेंगल बना जिया, इक, तो थिस यह, four, वर्तिशे जोगई है, आपके, hexagon की, यह, हो गया, आपका, rectangle, चिक है, और यह, हो गया आपका octagon ठीके, got my point moving on next so next question is question 5 a diagonal is a line segment that joins any two vertices of the polygon and is not a side of a polygon, draw a rough sketch of a pentagon and draw its diagonals, ठीके, तो पहले तो पहले तो में pentagon बनाना पड़ेगा तो pentagon हमारा कैसा होता है यह होगे हमारा pentagon अब हमें क्या बनाना है a diagonal is a line segment that joins any two vertices तो हमें दो vertices को join करना तो हमने यह दो को join कर लिया ठीके, फिर is not the side of polygon यह दुखो हमने किसी 2 vertices को join किया है draw a rough sketch of pentagon and draw its diagonal तो मैंने इसकी diagonal भी draw गर दी, यह होगे मेरा pentagon और यह होगे इसकी diagonals ठीके, थीज अरदा वर्तिसस हमें सिर्फ अफ लिए करने ह úड है तो हम ने ले लेते हैं ठीक है तो हमने इसङ ले ले रहे हीलां यह वाली और इक हीली these are the vertices of pentagon okay, so these two vertices help us have made a pentagon and a diagonal okay, so question number 5 you have ended in this exercise so you also study pentagons and you can see how many types are polygons one is one triangle, rectangle and one is one what do we call quadrilateral okay, so triangle, quadrilateral pentagon, hexagon and octagon these polygons are so interesting only their number of sides as they are included and their name will be changed okay, so you also study it very well and cover this exercise and study it very well all the best to you all students okay, so I am going to leave the class so thank you so much this exercise